हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel MRS Pictures पर। दोस्तों, आज की इस नई वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कुछ इस टाइप की Dual Photo Editing, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। तो दोस्तों, अगर आपको भी कुछ इस टाइप की एडिटिंग करनी है तो हमारे साथ वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि ऐसी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए हम आज की इस नए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, इस टाइप की एडिटिंग करने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से PicsArt एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। तो आपको यहाँ से चले आना है एडिट अ फोटो पे और यहाँ से आपको चले आना है बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पे और आपको यहाँ से येलो कलर को सिलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से चले आना है टूल्स वाले ऑप्शन पे और यहाँ से आपको क्रॉप पे चले आना है। क्रॉप पे आने के बाद आपको यहाँ से पोर्ट्रेट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है और आपको यहाँ से डन कर देना है। डन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ से आपको चले आना है ऐड फोटो पे और यहाँ से आपको अपनी कटआउट मॉडल को ऐड कर लेना है। जैसे कि मैंने पहले से ही पिक्चर कटआउट करके रखी हुई है। तो अगर आपको पिक्चर कटआउट करनी नहीं आती है तो उस वाली वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा। आपकी पिक्चर वन क्लिक में इजीली कटआउट हो जाएगी। तो आपको इसे कुछ इस तरह से एडजस्ट कर लेना है। एडजस्ट करने के बाद आपको यहाँ से चलाना है इरेजर वाले टूल्स पे और यहाँ से आपको हार्डनेस को थर्टी तक कम कर लेना है और ऑप्टिकली को भी कम कर लेना है थर्टी तक। इसके बाद आपको कुछ इस तरह से नीचे से इरेज करना है इसे। कुछ इस तरह से इरेज करने के बाद आपको यहाँ से डन कर देना है। डन करने के बाद आपको इसे कुछ इस तरह से जूम करके अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ से चले आना है प्लस वाले आइकन पे और यहाँ से आपको सेकंड वाली कटआउट मॉडल को ऐड कर लेना है। यहाँ से आपको ऐड पे आके ऐड कर लेना है। फिर से इस वाले मॉडल को हम ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद आपको इसे जूम करके कुछ इस तरह से नीचे में एडजस्ट करना है।
एडजस्ट करने के बाद आपको इस वाली पिक्चर की ऑप्टिकली को हल्का कम कर लेना है। आप इसे 85 तक कम कर लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से चले आना है प्लस वाले आइकन पे और यहाँ से आपको एक डार्क पीएनजी को ऐड करना है। आपको यहाँ से फिर से ऐड पे चले आना है और यहाँ से हम इस वाले डार्क पीएनजी को ऐड कर लेते हैं। इस वाली डार्क पीएनजी को ऐड करने के बाद आपको कुछ इस तरह से इसे नीचे में अपने पैरों के नीचे एडजस्ट करना है। कुछ इस तरह से आप इसे चौड़ा कर लीजिएगा। इसके बाद आप इसे कुछ इस तरह से एडजस्ट कीजिएगा। कुछ इस तरह से एडजस्ट करने के बाद आपको यहाँ से इस वाले टूल्स पे चले आना है और यहाँ से आपको इसे मूव डाउन कर देना है। कुछ इस तरह से अच्छे से एडजस्ट हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से डुप्लीकेट इमेज कर लेना है और आपको यहाँ से इसे भी कुछ इस तरह से इस वाले पैर के नीचे एडजस्ट करना है और आपको भी यहाँ से इसे मूव डाउन कर देना है कुछ इस तरह से। इसके बाद आपको यहाँ से डन कर देना है। डन करने के बाद आपको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ से आपको चले आना है इफेक्ट वाले ऑप्शन पे और यहाँ से आपको सबसे लास्ट में चले आना है स्क्रॉल करके विंटेज वाले ऑप्शन पे और यहाँ से आपको दोबारा से टाइप करना है और आपको इसके साइज़ को फुल कर लेना है और आपको फेड को 90 तक कर लेना है। आप इसे 88 तक कम कर लीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ से डन कर देना है। डन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहाँ से चले आना है फिर से ऐड फोटो पे और यहाँ से आपको एक डार्क पीएनजी को इसमें ऐड कर लेना है। जैसे कि इस वाले पीएनजी को हम ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद आपको इसे कुछ इस तरह से फुल करके एडजस्ट कर लेना है। कुछ इस तरह से एडजस्ट करने के बाद आपको यहाँ से चले आना है प्लस वाले आइकन पे और यहाँ से आपको फिर से ऐड पे चले आना है और यहाँ से हम इस वाली टेक्स्ट पीएनजी को इस बार ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद आपको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहाँ से चले आना है ब्लेंड वाले ऑप्शन पे और यहाँ से आपको सेकंड में स्क्रीन पे कर लेना है और आपको इसे कुछ इस तरह से जूम करके एडजस्ट करना है नीचे में। कुछ इस तरह से एडजस्ट करने के बाद आपको यहाँ से डन कर देना है।
डन करने के बाद आपको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है और आपको फिर से चले आना है इफेक्ट वाले ऑप्शन पे और यहाँ से आपको सिंपल पे चले आना है। आपको यहाँ टैप करना है। टैप करने के बाद आपको इस वाले ऑप्शन को टैप करना है, बी आर एल टू को। टैप करने के बाद आपको दोबारा से इस पर टैप करना है और यहाँ से आपको इसके फेड को ट्वेंटी तक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से डन कर देना है। डन करने के बाद आप देख सकते हैं कितना मस्त इफेक्ट आ चुका है इस पर। तो दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ से चले आना है टूल्स वाले ऑप्शन पे और यहाँ से आपको एडजस्ट पे चले आना है। एडजस्ट पे आने के बाद आपको थर्ड में क्लियरिटी का ऑप्शन मिलेगा, आपको क्लियरिटी पे चले आना है और आपको इसके अमाउंट को हल्का बढ़ा देना है। आप इसे थर्टीन या फोर्टीन तक बढ़ा दीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ से डन कर देना है। डन करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारी पिक्चर एडिट होकर परफेक्टली रेडी हो चुकी है। तो अब आप यहाँ से अपनी पिक्चर को सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।